बच्चों रोगों की तो बात कर ली हमने, अब हम बात करते हैं कि हमारा शरीर जो है वो किस तरीके से इन रोगों से हमारी रक्षा करता है तो प्रकृती ने हमारे शरीर को यानि जीवों को जो है कुछ निष्चित कार्य प्रणालिया दी गई हैं या प्रदान की गई हैं प्रकृती ध्वारा ताकि जो है हम रोगों से हम अपनी सुरक्षा कर सकें तो जैसे ही कोई पैथोजन और उसका टॉक्सिन जैसे ही शरीर में प्रविश करता है पोशक की कोशिकाओं में इतनी च्वमता रहती है कि वो उनको रोक सके उनके प्रभावों को कहना चाहिए रोक सके या खतम कर सके और यह जो भी होता है वो एक तंत्र के जरीये होता है यानि यह जो कहलाता है वो प्रतिरक्षा कहलाता है और इसमें एक तंत्र है वो है प्रतिरक्षा तंत्र यानि इम्यून सिस्टम है तो इम्यून सिस्टम की अब हम बात करेंगे इम्यून सिस्टम में खास उसकी विशेश्टा क्या है कि यह अपने और बाहर की जो कोशिकाएं हैं इसने बहुत आसानी से यह विभेदन कर सकते हैं यानि आइडेंटिफाइड कर पाते हैं इसलिए जैसे ही कोई बाहरी पैथोजन्स जो है वो एंटर करता है वो इनको जो है खतम कर देते हैं नस्ट कर देते हैं अब यह इम्यून सिस्टम जो है वो दो प्रकार का होता है एक ह्यूमरल एंटिबॉडी की इम्यून सिस्टम है ह्यूमरल है इसको नाम जो है पहले ह्यूमरस कहते थे अब इसको ह्यूमरल कहते हैं तो यह जो है एम आईएस यानि एंटि इसमें जो है antibodies बनती है और यह antibodies के यह एक तरह की protein है soluble protein होती है यह lymph and blood के जरी जो है पूरे शरीर में क्या होती है circulate होती है और जैसे ही pathogens like bacteria and virus enter करते हैं यह antibodies जो है उनसे kriya करके उनको खतम कर देती है नस्ट कर देती है है दूसरा जो है immune system हमारा cell mediatory immune system है याने की cmis है अब इसमें जो है कुछ विशेश तरह की cells होती है यानि कोशिकाएं होती है और यह lymphocytes कहना चाहिए और इसमें B cells है T cells होती है यह B cells और T cells है यह भी क्या करती है है इनकी अलावा मतलब बैक्टिरिया आयन वायरस से तो हमारे रक्षा करती है लेकिन कोई protozoans है और कोई fungus है आपने पीछे संक्रामा के रोगों में पढ़ा ही था कि कुछ protozoans है वह भी एफेक्ट करते हैं हमारे बोडी को कुछ रोग पैदा करते हैं ऐसे कुछ अब हम बात करते हैं टाइब साथ इम्मूनिटी यानि प्रतिरक्षा जो है वह दो प्रकार की है वह दो प्रकार है एक जसो है जअ कहना रहे कि जन्मजात है आध च् Extrasse को JaSiा ऑबने बने कि लिगसे वह नहुक्त से ही वह प्राप्त होती है इसकव coalition जोरिक्त इसको निच्राल इम्मिनिटी भी जाहते हैं इसके भी और आगे प्रकार है जैसे कि बंप कर दो भर करते हैं इन पैतोजंस को हमारी बॉड़ी में पविश करने से रोखते हैं तो वह बंप कौन से जैसे पहला बेरियर है वह फिजिकल का जानी कि भौतिक रूप्से यह एक और वो अवरोद में सबसे बड़ा जो इसमें आता है वो है इसकीन यानि हमारी तौचा तो हमारी तौचा जो है बहुत बड़ा अवरोदग है यानि किसी भी रोगानों को उसके प्रवेश को जो है वो रोकती है सबसे बड़ा barrier ये skin है इसके अलावा जो है nasal hairs है आप जानते हो हमारे ये नाक के जो nostril है यहां पर nasal hairs होते हैं इसलिए कहा जाता है कि नाक से ही मतलब कहना जी जो सांस लेते हैं वो nose के थुरू ही जाए तो वो better होती है क्योंकि एक तो वहाँ hairs है उसमें जो dust particles हैं कुछ germs हैं जो entry कर रहे हैं वो क्या हो जाते हैं वहाँ पर first जाते हैं ट्रैप हो जाते हैं तो ये nasal hairs में वहाँ भी mucos gland से mucos secret होता है और दूसरा जो है कि respiratory tract है वहाँ पर भी mucos का एक layer है और urinal genital जो mark है वहाँ पर भी mucos का layer है जो ये बाड़ी में एंट्री करने से ये रोकते हैं तो ये सबसे बड़ा physical barrier है दूसरा जो barrier है वो physiological है अब फीजियोलोजिकल किस उप को कहेंगे यानि कि हमारे शरीर में कुछ ऐसी कारे होते रहते हैं कुछ system जो है system जो अपना कार करते रहते तो इनके जरिये जो है कुछ ऐसे कह अब कुछ एक्जामबल की हम बात करते हैं जैसे की अमाशय आपने इसको पहले की क्लासस में पड़ा हुए अमाशय में क्या होता है SCL ये gastric glands होती है अमाशय में और जो जठर रस स्रवित करती है और इस जठर रस में SCL होता है इसका एक काम तो आप जानते हैं कि ये जो है अमाशय का जो पी एच है उसको एसे डिक रखता है क्योंकि उसी माध्यम में जो है वो पैपसिन जो है वो काम कर पाएगा इसका दूसरा महतोपून काम क्या है कि हमारे बोजन में यदि कोई बैक्टिरिया कोई पैथोजन्स एंटर भी हो गया है तो भी वो SCL जो है उसको काम करता है और फिर हमारे मुँ में जो है लार है यानि तो है था आजयो कहते है और आशो भी निकलते हैं बट यह अच्छे होते है क्योंकि यह इंस भी क्या करते हैं क्योंकि शॉव प्रवेश को रोखते हैं इस तरह के काम करता है तो यह कुछ ऐसे फीजियोलाजिकल बैरियर्स हैं जो कि रोगानव के हमारे शरीर के अंदर प्रवेश कर भी जाते हैं अब भी उनको क्या करते हैं खतम करते हैं और देखिये आप प्रक्रती ने हमें कितने अच्छे तरीके से ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स हैं कुछ system है हमारे अंदर कुछ ऐसे barriers हैं जिनके जरीए हमारा रोगानू से जो है वह सुरक्षा हो जाती है तो यह दूसरा प्रकार हो गया तीसरा प्रकार है अपलुलर कोशिक किया अब इस में जो है वह दो प्रकार होते हैं एक जो है आपका मेक्रो से वाइट बलट जैल्स है और इसके बारे में आप बहुत पहले से जान रहे हैं कि Wbc के जरीए हमारा शरीर संक्रमन से हमें बचाता है तो यह पहली में कहना चाहिए कि जैसे दैनिक संक्रमन जो भी हमारे आसपास वातावरन में पैथोजन से वो एंटर करते हैं लेकिन डबलो बीसी क्या करता है इनको खतम करते जाता है भक्षान करता जाता है इसलिए इनको भक्षकानू कहते हैं और फेगो साइटोसिस की एक क्रिया जैसे आप देखनें जानते हैं यह उनकी पोषन का माद्यम है मृषन जैसे आप देखनें कि अमीब कैसे जो है फूट पार्टिकल को अंदर ले रहा है तो इसी तरीके से डबलो बीसी में जो मैक्रोब फेज और सेम इसी तरीके से काम करते हैं अब इसको भी इसके जरिये देख स से असम बहते हैं यह एक पिली डही रिक परने काना हैं कि अमक्रोपस कि यह कंपने हैं और जो कि वी ड्राइक कि टा खरक दे पिल आप से तो तो पहसले हैं उसको प्रणर टा रिक अन्होंन दुर्क शली बिरी में इस मगा है मैक्रोबस क़ries है दोप दित्म बुणी में घ्राइब और लंजाता है अब इसको अंदर ले लिया तो ये फैग्योवसुम बन गया मेक्रोफेज में लाइसुम क्या करेंगा या अब जानतेों ख्कुनait थब गालने फैग्योक भी दैजस्तिभ तो अंदर केhai बैक्टिरिया निसको क्या करता है बोड़ा किलर नेक्स स्टेज एंड जब ये पूरा खतम हो जाता है तो लास्ट में रेसिटुवल बॉडी बनती है और ये रेसिटुवल बॉडी जो है वो प्लाजम मेंबरेन के करीब आती है और फिर ये शरी कोशिका से ये बाहर निकल जाती है तो इस तरीके से ये मैक्रोफेज जो हैं वो माइक्रोब सेंटर करते ही रहते हैं और ये उनको क्या करते हैं खतम करते जाते हैं तो लाइसोसोम का इतना महतपून काम है क्योंकि उसमें बहुत सारे डाजेस्टिव एंजाइम्स हैं जो की फेगोलाइसोसोम के जरिये उनको खतम करते हैं तो ये मैक्रोफेज की इसना बात हुई और दूसरा जो है लिम्फोसाइट्स है और यह ल्लेंफेτιक सिस्टम में लिम्फोसाइट्स यानि दो तरह की कोषिकाए बनती हैं, B cells and T cells हैं. इसको भी हम डेटेल में पढ़ेंगे तो यह cellular barriers हैं जिनके जरिए हमारा हमारा शरेर वो वो क्या होता है? सुरक्षित रहता है. रोगाणों से हमारा यह system लिए ऑप बात करेंगे. अम उपना कि प्रतिजैविक विहिंग प्रोटीन है. वाइरस में एंटर्फएरान होते हैं अब यह जैसे आप पिक्चर देख रहे हो कि जैसे वह वाइरस को एंटर कराया गया तो इसका जो आउटर लेयर है वह डिससाल हो जाता है और उसका जो जिनेटिक मट्टेरियल है वह अपनी मतलब copies बनाता है तो वह interferon वही होते हैं और वह protein होते हैं अब इस तरीके के यह ज्यादा प्रफा वाले यादी वाइरस एंटर करते हैं यह अटेक करते हैं तो यह वाले protein interferon जो है वह उनको खतम करते हैं यानि नस्ट करते हैं तो इस तरीके से एक चौथा साइटो काइंस तो यह अभी हमने जो बात की यह टोटली इनेट इम्मुनिटी की बात की यानि यह जन्मजाग यह क्वालिटीस है जो हमको यह मिलती है बाइबर्थ मिलती है यह कहना चाहिए कि यह जिनेटिक ली जो है वह मिलती है बचो इम्यून सिस्टम जो है वह किन से कि से मिलकर बना होता है कई प्रकार की कोशिकाएं हैं उनसे बना होता है कुछ टिशू से यानि उत्तक हैं उनसे बना होता है और कुछ लिम्फोसाइट्स जो है वो दो प्रकार की होती है एक होती है प्राथमिक यानि प्राइमरी लिम्फोसाइट्स और दूसरी होती है सेकेंडरी लिम्फोसाइट्स और गन्स होते हैं जिन अंगों में यह जो है लिम्फोसाइट्स जो है वो बनती है तो जैसे कि प्राइमरी ल और लिंफ ग्ल dul हैं ईल्यम है से तो यह जो है लिंफॉइट और डिनुम्फोसाइट्स बनती है और गो तरीक से हमें रोगाण्व उसे बचाती है वो सब इसके अंतरगत आता है तो इससे पहले जो है हमने इनेट इम्मिनिटी की हमने बात कर ली थी यानि जन्म जात जो प्रतिरक्षा है इम्मिनिटी है वो क्या होता है जन्म से ही बच्चे को यानि जीव को जो है वो मिलती है अब दूसरी जो है उसका क्या प्रकार है वो एक्वाइड है एक्वाइड का मतलब होता है उपार्जित जिसको जो है जीवन काल में कहना चाहिए वो ग्रहन करता है उसके जीवन काल में वो ड्यावलाप होती है तो वो होती है उपार्जित अब जब कभी भी जीव में पहली बार कोई पैथोजन या रोगा तब चुह हमारी बॉड जो है लो इन इंटन्टी की जो है बॉट बढटी में एन्टर करता है तब जो है इन टैंसिटी रहती वह बहुत हाई रहती है तो यह है प्रायमरी रिस्पॉंस है जो भीना इन टनील हमने बात की अब जब वो सेकेंड टाइम जब वही पैथोजन एंटर कर रहा है तो हाई इंटेंसिटी की जो है वो सेकेंडरी रिस्पोंस होता है वो हमारे बॉडी जो है वो रिस्पोंस करती है असल में हमारी बॉडी को याद रहता है वो पहली मुठ पेड यानि पहली मतलब सो डिफ्रेंट कि कितना प्रकृति के द्वारा ही हमें हमारे शरीर में जो है इन रोगानों से हमें बचने के लिए यह तरीके दिये गए हैं तो यह एक्वाइड है बॉडी में डेवलाफ होती है तो अब जैसे हमने उपारजीत की बात की अब होता क्या है कि इसमें कु इसको डिस्पॉंस करने वाली कुछ कोशिकाएं होती है और व वह कोशिकाएं कौन सी है वह Commoders कोशिकाओं का उत्पादन करती है और यह कोशिकाएं जो रफेक्टर मेमोरी सेल्स कहलाती है यानि प्रभावी कोशिकाएं और यादास्त कोशिकाएं अब प्रभावी कोशिकाएं क्या करती है जैसे कोई पैथोजन एंटर किया तो उसको नस्ट करने का काम करती है उसके द्वारा जो हामफुल जो पदार्थ है जो सिक्रिट हो रहा है तो उसको नस्ट करने का काम करती है कौन उसको याद रहता है, यादास्त इसको कोशिकाय कहते हैं, तो फिर से एफेक्टरमामोड दोवलप करती हैं, यह उत्पादित करती है, इफेक्टर सर्फिर से यहारेगी, वो जो एटिजन प्रवेशकिया उसको मारने का काम करेगी और अगले नेक्स टाइम के लिए जब कभी वो पैथोजन्स या एंटिजन्स बॉडी में एंटर करेगा तो उसके लिए रियक्शन के लिए वो त्यार रहती है तो जो प्रभावी कोशिकाएं है यानि फैक्टर सेल्स जो है उनका जो लाइफ है कहना चाहिए वो बहुत कम समय के रहता है लेकिन जो मैमोरी सेल्स हैं वो काफी लंबे समय तक बनी रहती है इमन कहना चाहिए कि जीवन परियंद तक होल लाइफ तक यह बनी रहती है इसके कारण जो है इसको एक्वाइड करते हैं कहते हैं क्योंकि जब कोई एंटिजन एक बार एंटरी कर लिया तो उसके बात जो है हमारी बॉडी में जो है एंटी बॉडिस बन जाती है यानि प्रतिरक्षा ऐसे अनू बन जाते हैं और यह अनू जो है क्या करते हैं हमें उन रोगानों से उन पैथोजन से जो है हमारी रक्षा करते हैं अब यह एक्वाइड इमिनिटी जो है वो दो प्रकार की ह आप आक्टिव में प्रवेश होता है तो उसके अगेंस्ट में17 बनने लग जाती है और इस तरह की immunity में antibodies बनने के लिए जो है वो समय लगता है और फिर जो है ये एक बार antibodies develop हो गई तो ये फिर जो है बहुत समय तक रहती है तो ये जो है active immunity है acquired और जो दूसरी है passive तो ये जो है actually क्या होता है इसमें बाहर से antibodies को बोड़ी में प्रविश्कराया जाता है तो इसमें ये तुरंत सक्री रहती है क्योंकि एंटी बोड़ी में एंटर्ण हो रहा है तो ये सक्री हो जाती है तो इसका जो डूरेशन यानि ये जो है कम समय के लिए रहती है इसको हमें एक एक्जांपल के जरी देख सक हो जाएगा अब ये उस वायरस के जैसे होती है बोड़ी में antibodies बने लगती है लेकिन वह उतनी पर्याप्त मातरा में नहीं होती है तो इसलिए क्या किया जाता है ऐसे दूसरे जनतु जिन में ये antibodies बन रहा है वह antibodies को इसमें इन में जो है वह इंजेक्ट किया जाता है ताकि पर्याप्त मातरा में एंटिबॉडिस बन सकें और फिर जो है उसकी जो है उससे सुरक्षा हो चके यानि जो रैविस वाइरस एंटर किया है उससे उसका बचाव हो सके तो यह दो तरह की एक्वाइट इम्मेनिटी हैं तो ऐसा एक उधारन जो है जैसे कोई नवजात बच्च है पीले रंग का रहता है उसको कॉलस्ट्रॉम या बियोश कहते हैं उसमें इम्मिनोगलोविन एक ही जो है बहुत ज्यादा प्रचुरता में मातर रहती है जो शीशू की सुरक्षा करती है रोगों से तो यह पैसी इम्मिनिटी का उधारन है और ऐसे ही गर्भस्त शीशू को प्लेसेंटा के द्वारा भी कुछ एंटी बॉडिस जो है वो मिलते हैं जो उसकी रक्षा करते हैं बच्चों हमारे प्रतिरक्षा तंत्र यानि इम्मिन सिस्टम की इतनी बड़ी विशेशता यह है कि यह जो हमारा सिस्टम है स्वैम की कोशिकां और बाहरी जो भी वस्त था इन्टिजन न कहते हैं और जो अंदर में उनके अगेंस्ट में जो मोलेक्यूल से हैं वो एंटी बॉडिस कहलाती है तो दरासल हो था क्या है कि यह ऐंटी जान जो है असल में सुक्षम जीवों में जो सेल मॉल रहती है या उनके बाहरी आवरन में पाई जाने वाले यह प्रोटीन या पॉली सेकराइट्स होते हैं और यह एंटीजन जो है नकेवल सुख्षम जीवों के जरी हमारे बॉडी में एंटर करते हैं बल्कि कुछ दवाईयों के जरी है कुछ ब्लड वैसल्स के जरी है अंडे का जो श्वेत पदार्थ है उसके जरी भी यह पॉलें ग्र तब यह टेस्ट किया जाता है एक्चली एक तो उनके ही जनेटीकली हो यानि उनके परिवार से होना चाहिए और फिर वह मैच होना चाहिए क्योंकि हमारी जो कोशिकाएं हैं दूसरी कोशिकाओं को में विभेद करती है यानि डिफरेंशियेशन करती है कि कोई बाहरी सिस्टम के द्वारा यानि बॉडि के दवारा नकार दिया जाता है यानि वह function प्रताइड के ने करता है तो इस तालीं पीए बाडि में ने er kicked है यह जो भी एंटीजन बोड़ी द्वार करते हैं वह इंट्षटम के लिए ए इम्मिनीटी डेवलप करने के लिए यानि एंटी बोडी स को बनाने के लिए प्रेड़ीत करते हैं अब जैसे हमने बात की जो यह एकवाइड इम्मिनीटी है वो लिम्फोसाइड ज़रिए दो प्रकार की कोशिकाएं है एक बी सेल्स है और एक टी सेल्स है उसके जरीए जो है वो डैवलप होता है तो यह बी सेल्स जो है वो क्या है टी सेल्स क्या है इसके बारे में अब हम लोग जानेंगे चर्चा करेंगे उसके बारे में तो यह बी सेल्स और टी सेल्स जो है जब एंब्रेवनिक स्टेज रहती है यानि भूणी अवस्था में यह लिवर में बनते हैं लेकिन वयास का वस्था में जैसे आप यह देख रहे हो बोन मैरों में यह बनते हैं तोनों बी सेल्स और टी सेल्स अब यह साल डिफ्रेंशेशन के समय होता क्या है जानते हूं आप जो लिंफोसाइट्स क्योंकि यह बी और टी सेल्स जो है क्या है एक तरह की लिंफोसाइट्स है और लिंफोसाइट्स क्या है एक तरह की वाइट ब्लड सेल्स हैं तो जो लिंफोसाइट्स थाइमस में प्रविश कर जाती है यह थाइमस ग्लैंड में जो प्रविश कर जात हमिदार होती है अवह थísimo है यह वी सेल्स किस तरीके से इनका एंटिजन के परकिस होता है यानि टैन की रिस्पान्स होती है उसको देखतें टो वह बीसेल्स क्क आगर तीजैसे बाडी में कोई ऐंटिजन एंटर करता है उनके अगेंस्ट में ऑडी बन रहे हैं बीसेल्स बि बनाती है है प्लाजिमा में क्लोन सेल्स बनाती है और यह एक क्लोन सेल्स रोगभक एक सेकन्ड में दो और इंटीबॹ Gibson करती है इंटीबॉडनीस की बाध करती है निर्मान करती है यह इंटीबॉडD इसका डियाग्राम किसों कि तरीक अश्म ऑगे साथ हैं कितने सारे बॉड्य मैं एंटी बॉड़िस बन जाते है तो इसलिए तो जब कभी भी भी बहुत ज्यादा मातरा में कोई भी एंटिजन पर कर दर कर राएmom कोई रोगानों प्रविश कर रहा है तो हमारा इम्यून सिस्टम जो है बहुत अक्टिव हो जाता है पी सेल्स क्या करती है उनको इस तरीके से पकड़ती है कहने का मतलब जो भी एंटीजन उसको इस तरीके से घेरती है उनकी पहचान करके और फिर जो है फेगो साइड्स जो ह है वो उसको जो है नस्ट करते हैं तो इस तरीके से ये काम होता है बी सेल्स कैसे करेंगी आइडेंटीफाइड करेंगी उनके एंटीजन के बाहरी आवरण में जो मतलब अलग तरीके का जो प्रोटीन है जो पॉली सेकिरेट से उसका आइडेंटीफिकेशन करती है और फिर उसको ऐसा गेर लेती आवरित कर लेती है कि फेगो साइड्स जो है उसको नस्ट करता है किस तरीके से आंपेजन पर रीक्शन कड़ती है उनका एक्शन किस तरीके से होता है तो टि सेल्स भी क्या करती है वो clone cells बनाती है और वो parent cell के समान ही होती है T cells जो है वो कारे के अनुसर जो है वो अलग-अलग प्रकार की होती है यानि है तो वही लेकिन उनका प्रकार जो है cell deficient किसमे जो अलग हो जाता है कुछ मारक यानि killer cells होती है कुछ helper cells होती है कुछ suppressor cells होती है तो जैसे पहली जो है मारक सेल्स है यानि किलर सेल्स है ये किलर सेल्स क्या करती है जैसे कोई एंटिजन एंटर करता है तो ये सीधे उसको जो है यानि उसका जो हामफुल जो प्रोडक्ट्स है या जो पॉईसन है उस टी सेल्स जो है इस तरीके कर रसायन सिक्रिट करती है ता नहीं मारती है ऐसा नहीं कोशिकाओं को मारने के लिए यानि ऐसा नहों की हमारी कोशिकाओं यानि जो एंटीबोली से वह हमारे ही अंदर की तो इसके लिए प्सम सेल्स होती हैं वो को सेव करती है हमारे immune system को और हमारे body को और तीसरी जो है वो helper cells है यह helper cells जो है वो B cells को यानि जो हमने बात की थी कि B cells जो है lymphocytes है वो कई तरह के antibodies बनाती है तो यह B cells को antibodies के निर्मान के लिए जो है वो प्रेरित करती है तो यह इस तरीके से T cells जो है वो काम करती है अब हम basically बात करते हैं कि antibodies जिसके हम अभी इतने बार चर्चा कर चुके हैं यह antibodies है क्या इनका structure क्या है इनका काम क्या है यह जो है Mono specific होती है यानि कि कोई भी antibodies जो है specially जो एंटीजन होता है उसके लिए ही वो response करती है यानि उसके ही specific reasons है यानि determines जो है उससे वो जुड़ती है और उस पर वो काम करती है अब antibody का structure है वो क्या है आप जैसे यह देख रहे हो यह antibody का structure है इसमें जो है कियाओ यह battery चैन्स फायते हैं इस अजोड़ी मॉल्ली की मॉललेक्ट्स हैं तो और महीर यह जो है ड़ाइस्स अलफाइड आप यह देख और दाई सिफाीटไ WAT जुड़ी हुई है इसमें से दो चैन्ज है यानि दो श्रिंखला है है वेट वाली रहती है और दो जो है लाइट रहती है लाइट चैन्स होती है अब इसका क्या मतलब है तो जो है वी चैन्स है यानि की भारी जो श्रिंखला है उन में जो अमीनो आमले की संक्या है वो ज्यादा होती है मतलब इसमें जो है 400 या 400 से ज़्यादा एमिनो एसिड जो है वो पाए जाते हैं अब यह जो आप वाया कर की सरचना देखे रहे हो इसमें जो नीचे जो सीधी है कि सीधी जो भुझा है इसमें जो है कि बारी खल आए और उपर जो तो भुझा हैं उसमें लाइट और हैवी दोनों प्रकार की श्रिंख लाएं होती हैं तो इस तरीके से ये एंटी बॉडिस हैं एंटीबोडिस जो है एक तरह के की इम्मिनोग्लोबिन होती है यानि के गलाइको प्रोटीन होती है यह सभी एंटीबोडिस जो है इम्मिनोग्लोबिन होते हैं लेकिन सभी इम्मिनोग्लोबिन नहीं होते हैं इसलिए हमने यह पांच प्रकार के इम्मिनोग्लोबिन की बात क इस्टेरा इई है यह लीफो साइट में पाये जाता है। तीस्रा जो है जी है यह ब्लैड में पाये जाता है और पाँच वह जी हैं जो है वह ब्लैड में पाये है तो इस तरह कि ये पांच इंपिशा एंडियर करते हैं और इनको नस्ट करने का काम करते हैं एंडी वो निसाए निए आइंडिए्ट कर ले तो झरूब है जिसके चार और है है और वो पहचान लेती आ उसको वो पकडती है और नichen करते हैं अब जैसे ही कोई अंटिसन एंटर करता है तो उसके द्वारा कोई नो कोई स्राव होता है किसी पदार्थ का तो उसको क्या करती है वो neutralize करती है यानी neutralization की क्रिया होती है और फिर जैसे कोई antigen enter करता है तो उसके साथ क्रिया करके अगुलन शेल पदार्थ बना लेती है जिसको agglutination कहते हैं तो इस तरीके से हमने ये प्रतिरक्षा तंत्र की बात की प्रतिरक्षा या immunity system कितने प्रकार के है उनकी बात की हमारे body में कौन-कौन सी immune cells हैं उनकी बात की और किस तरीके से innate और acquired immunity के जरिये हमारा शरीर हमें रोगानों से सुरक्षा करता है हमें बचाता है इन सब की हमने बात की